Happy New Year याने की नववश नववश एक ऐसा उत्सव है जो पूरे वीश्व में अलग-अलग स्तानों पर अलग-अलग वीदियों से मनाया जाता है विबिन्न संप्रदायों के नववश बिन्न होते हैं और इसके महत्वभी विबिन्न संस्कृतियों में परस्पर भिन्नता है जादातर देशों में नववश 31 दिसंबर को 12 बजे के बाद एक जन्वरी को मनाते हैं नववर्ष का उत्सव पूरी दुनिया में मनाया जाता है। नया वर्ष लोगों के लिए नई उम्मीदे लेकर आता है। लोग 31 दिसंबर को ही इसकी स्वागत में जुट जाते है। इस दिन बीते पूरे वर्ष की महत्वपूर्ण घटनाव को याद किया जाता है। पूरा 31 दिसंबर की संध्या को विशेश कार्यक्रमों का आयजन भी किया जाता है। धनी मानी लोग क्लबों और होटलों में मौज मस्थी करते है। सार्वजनिक स्थानों पर गीत संगीत के कार्यक्रम होते है। रेडियो और टेलिविजन पर विशेश कार्यक्रमों का प्रसारण मंदर रात्री को आकशक आतिश बाजी का प्रदर्शन किया जाता है। प्रियजनों को पुश्प गुच्छ एवं उपहार दिया जाता है। लोग एक दूसरे को नववर्ष की शुपकामनाई देते है। एक जन्वरी को कुछ लोग पिकनिक एवं दर्शन यस्तानों के ब्रह्मन पर निकलते हैं। इस तरह नववर्ष का उत्तव हमारे अंदर नई आशाय जागुरूत करता है। नववर्ष के दिन यानी एक जन्वरी को कई लोग न्यू यर रेजॉलिशन भी रखते है। जैसे कि पिछले साल में छोड़े हुए अधूरे कामों को पूरा करना या बूरी आदतों से छुटकारा पाना। जहां लोग पिछले साल में की अपनी गलतियों को ना दोहराने की कसम खाते हैं। तो वही कुछ लोग अच्छे बुनियादी आदतों को भी अपनाते हैं। जैसे कि सुबह जल्दी उठकर यूगा शुरू करना, अपने दफ्तर वक्त पर पहुचना या अपने माता-पिता का अच्छे से खयाल रखना। नववर्ष सभी के जीवन में नई उम्मित और नई उत्साह के साथ जनम लेता है। हंगामा की तरफ से आप सभी को नववर्ष की धेर सारी शुप काम नाई। हंगामा की तरफ से खयाल रखना की तरफ से खया है।